नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके पसंदीदा channel SRJ tech world पर। और दोस्तों आज की वीडियो में कोई स्मार्टफोन नहीं है मेरे हाथ में, बल्कि है नोकिया का ये 105 मॉडल, जो कि एक तरीके का फीचर फ़ोन है। काफ़ी समय पहले लॉन्च हुआ था और ये फ़ोन मैंने सोचा क्यों ना अनबॉक्स करके आपको दिखाया जाए, क्योंकि आजकल आप आदमी जो है इस तरीके के फ़ोन काफ़ी ज़्यादा प्रेफर कर रहा है जिसमें उलझन हो कम, जो है सालों साल चलें आपके और बहुत ज़्यादा प्राइस में सस्ते हों। तो इसकी कीमत की बात हम लोग यहाँ पर पहले करते हैं। जनरली मैं वीडियोस में नहीं करता हूँ, लेकिन यहाँ पर ये फ़ोन आपको लगभग 1000 से 1200 के आसपास की रेंज में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर इसके दो वेरिएंट आते हैं और दोस्तों ये जो वेरिएंट है ये सिंगल सिम वेरिएंट है। अगर आप चाहें तो इसका डुअल सिम वेरिएंट ले सकते हैं, जो कि लगभग दो सौ रुपये के आसपास और महंगा पड़ सकता है, लेकिन ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा कमाल का रहता है। तो अगर आपके पास स्पेयर में कोई सिम पड़ा है या फिर आप ट्रैवल वगैरह पर जाते हैं तो इस तरीके का फ़ोन आप अपने साथ रख सकते हैं, क्योंकि किसी भी स्मार्टफोन की तुलना में ये बहुत ज़्यादा रिलायबल होते हैं। तो फिलहाल कराते हैं इसको अनबॉक्स, जानते हैं पूरी डिटेल्स। और अगर आपको ये वीडियो इंटरटेनिंग लगे तो इसे लाइक करके तो जरूर से जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी मार देना। फिलहाल करते हैं इसको अनबॉक्स। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं nokia 105 का ये बॉक्स। और दोस्तों यहाँ पर इसका बॉक्स अगर देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल सी पैकिंग के साथ ही आपको देखने को मिल रहा होगा। फटाफट बात करते हैं यहाँ पर एक बार इसकी स्पेसिफिकेशंस की। तो यहाँ पर बैक सेक्शन पर आपको कुछ डिटेल वगैरह दे रखी है, जैसे कि यहाँ पर आपको मिल जाता है जो 14 घंटों का बैटरी टाइम, यानी कि जो बैटरी बैकअप है वो लगभग साढ़े चौदह घंटे के आसपास रहता है। वहीं दोस्तों 25 दिनों का Standby टाइम मिल जाता है, यानी कि अगर आप इसे 25 दिनों तक चार्ज नहीं भी करते हैं तब भी ये जो है आपका लगातार चलता रहेगा। तो दोस्तों नोकिया की फ़ोन है तो फिर बैटरी का तो कोई जवाब यहाँ पर होता ही नहीं है। एलईडी टॉर्च भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी और 1.77 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलती है। स्टोरेज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर नॉर्मल जो स्मार्टफोन्स आते हैं उनकी तरह स्टोरेज नहीं होता है, बल्कि यहाँ पर आपको मिल जाता है 2000 कॉन्टैक्ट का स्टोरेज, यानी कि 2000 नंबर आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर माइक्रो यूएसबी कनेक्टर दे रखा होता है और एफएम रेडियो का भी सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिला है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और एक कमाल की बात तो दोस्तों ये हो जाती है कि इस बॉक्स पर कहीं ना कहीं आपको मेड इन इंडिया भी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसा फ़ोन जो कि सस्ता, टिकाऊ और जो है आपका अच्छा खासा काम चला दे, तो यहाँ पर ये फ़ोन इस काम के लिए एकदम कमाल का रहता है। दोस्तों जो यहाँ पर एडिशन रहता है वो 4th Edition रहता है। इसके पहले भी काफ़ी सारे एडिशन इसके आ चुके हैं। और अभी बात करते हैं अगर हम इस मॉडल की, तो ये आपका सिंगल सिम पर रहता है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसका डुअल सिम वाला वेरिएंट भी ले सकते हैं। और दोस्तों फटाफट मैं इसे ओपन कर लेता हूं, जिससे कि आपको यहां पर इसकी ज़्यादा से ज़्यादा मैं डिटेल बता पाऊं। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि बॉक्स गया है यहां पर हमारा खुल, और जैसे ही हम इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है सबसे पहले तो ये प्यारा सा फ़ोन। तो दोस्तों फिलहाल इसको साइड में रखेंगे।
एसेसरीज की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको अंदर की तरफ कुछ चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले ये रहती है आपकी बैटरी, साथ ही साथ दोस्तों आपको मिल जाता है ये पावर एडॉप्टर। अब देखना ये होगा कि ये रहता है आपका माइक्रो यूएसबी और साथ ही साथ दोस्तों ये प्यारी सी यूज़र मैनुअल और कुछ पेपर वर्क देखने को मिलता है। तो फिलहाल बॉक्स को अभी हम लोग साइड में रख लेते हैं और बात करते हैं कि भाई अंदर क्या-क्या मिला है। तो दोस्तों यहाँ पर इस यूज़र मैनुअल में आपको देखने को मिल जाता है कि भाई क्या-क्या चीज़ें दे रखी हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस पावर एडॉप्टर की, तो दोस्तों नोकिया का पावर एडॉप्टर मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि सालों साल ये आपके चलते हैं। यहाँ पर अगर इसके लुक की बात करी जाए तो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सा देखने को लगता है। नोकिया की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ नोकिया के नीचे आपको एच एम डी ग्लोबल की भी ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों यहाँ पर आपको मैं फिलहाल इसे साइड रख लेता हूँ। बैटरी की बात करते हैं तो एकदम चॉकलेट जैसी ये देखने में लगती है और काफ़ी ज़्यादा स्लिम सी होती है ये बैटरी। तो दोस्तों नोकिया की एकदम जो है वही ट्रेडिशनल स्टाइल की बैटरी बड़ी ही कमाल की लगती है देखने में। तो फटाफट फ़ोन में इंसर्ट करते हैं इसको और भाई यूज़ करके देखते हैं कि कैसा रहता है ये आपका फ़ोन। लेकिन उससे पहले एक बार इसके फिजिकल लुक के बारे में हम लोग बात कर ही लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो इसका बैक फिनिश दे रखा है बड़ा ही मज़ेदार रहेगा। पीछे की तरफ नोकिया की ब्रांडिंग है। आप जब इसे ग्रिप करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आती है। आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ आपको चार्जिंग पोर्ट दे रखा होता है जो कि माइक्रो यूएसबी में रहता है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको टॉर्च दे रखी होती है और ये रहता है आपका ऑडियो जैक, जहाँ से आप भाई एफएम वगैरह का मजा ले पाएंगे। वहीं दोस्तों मेमोरी कार्ड वगैरह के ऑप्शंस यहाँ पर आपको नहीं दे रखे होते हैं। बैक सेक्शन को ओपन करके बात करते हैं भाई अंदर क्या-क्या है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ सिंगल सिम का ही ऑप्शन दे रखा है, यानी कि यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड सिम लगाना होगा, वो भी सिंगल सिम। अगर आप इसका डुअल सिम वेरिएंट भी खरीदना चाहते हैं तो वो भी मार्केट में अवेलेबल है। फिलहाल मैं यहाँ पर बैटरी को लगा लेता हूँ और ख़ास यहाँ पर कोई स्लॉट वगैरह आपके दे नहीं रखे गए हैं और फटाफट मैं इसे ऑन करता हूँ। तो दोस्तों अगर आप इसका जो है डुअल सिम वाला वेरिएंट खरीदना चाहते हैं तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल आपको यहाँ पर देखने को मिल गई है ये नोकिया की ब्रांडिंग, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सी लगती है। तो दोस्तों इस आवाज़ को सुनकर अंदर से जो है एकदम बिल्कुल पुरानी यादें हो जाती हैं ताज़ा। आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सा लग रहा है यहाँ पर ये फ़ोन देखने में। अ, चलते हैं इसके मेन्यू में, बात करते हैं कि भाई क्या-क्या दे रखा है। तो दोस्तों सबसे पहला यहाँ पर आइकन है कॉल लॉक का, उसके बाद कॉन्टैक्ट, साथ में मिल जाती है क्लॉक, उसके नीचे होता है फ्लैश लाइट का और यहाँ मिल जाता है आपको मैसेजिंग का ऑप्शन और साथ ही साथ यहाँ पर रेडियो, कैलकुलेटर, कैलेंडर और गेम्स के भी ऑप्शन यहाँ पर आपको दे रखे हैं। तो गेम्स तो यहाँ पर काफ़ी सारे दे रखे हैं, एयर स्ट्राइक, स्काई गिफ्ट और यहाँ पर टेरिस करके भी गे, अ, कोई गेम दे रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार रहते हैं। तो नाइट्रो रेसिंग, निंजा अप, ये सारे गेम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर आपको tone setting, display setting, profile वगैरह की सेटिंग दे रखी है, यानी कि एकदम पुराना हिसाब किताब दे रखा है फ़ोन का। तो ये सारी चीज़ें आपको इस फ़ोन में देखने को मिलती हैं। फ्लैश लाइट की बात करते हैं और जैसे ही आप यहाँ पर भाई इसे ऑन करेंगे तो आपको तुरंत यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और दोस्तों ऑफ करने के लिए भी आपका ये जो है यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है। हालांकि आप यहाँ पर शॉर्टकट से भी इसको जला सकते हैं। अगर आप जो है पुराना फ़ोन नोकिया का इस्तेमाल करते रहे होंगे तो आपको पता होगा कि जो ये जो है नेविगेशन की में ऊपर वाली बटन होती है वो ख़ास तौर पर इसी के लिए काम आती है। तो दोस्तों यहाँ पर कीपैड की बात करते हैं तो एकदम फुल साइज कीपैड दे रखा होता है, जहाँ पर ये रहती है ज़ीरो से नौ तक की की, साथ में हैश होता है, स्टार होता है कॉल उठाने के लिए, कॉल काटने के लिए, ऑप्शन बटन्स, और साथ ही यहाँ पर आपको ये चार नेविगेशन कीज भी देखने को मिल जाएंगी जिनका इस्तेमाल आप शॉर्टकट के लिए कर सकते हैं। तो अगर आप एक सस्ता टिकाऊ फ़ोन खरीदना चाहते हैं जिसमें कि आप एक सिम डालकर अगर कहीं निकल जाएं और उसकी बैटरी डिस्चार्ज ना हो, तो मेरे हिसाब से ये एकदम कमाल का रहेगा इसके लिए। तो फिलहाल अभी बात करते हैं कि भाई आजकल इस तरह के फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पसंद किए जा रहे हैं, इसकी क्या वजह हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखी इस छोटे से फ़ोन की unboxing. और दोस्तों बात करते हैं इस फ़ोन में क्या खास हो जाता है कि मैं इसकी unboxing करा रहा हूँ। तो खास जैसा कुछ नहीं है, वो बेसिकली एक अगर आप ऐसा फ़ोन चाहते हैं जो कि स्मार्टफोन में आपके डुअल सिम ऑप्शन होते हैं, बहुत सारे ऐसे भी फ़ोन हैं जिसमें सिंगल सिम ऑप्शन होते हैं, चूँकि आजकल जो हाइब्रिड सिम स्लॉट आने की वजह से ऐसा हो गया कि अगर आप मेमोरी कार्ड डालते हो तो कहीं ना कहीं सिम नहीं डाल पाते हो। तो अगर आप एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिससे कि आप कॉलिंग वगैरह आसानी से कर सके, लंबा बैटरी बैकअप आपको मिल जाए, तो मेरे हिसाब से इस तरीके का फ़ोन एकदम जो है सफिशियंट होने वाला है। अगर आप चाहें तो इसका सिंगल सिम वेरिएंट ही ले सकते हैं, या फिर अगर आपको आपके पास जो है ज़्यादा सिम हो, ज़्यादा नंबर का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आपके लिए डुअल वेरिएंट भी ठीक ही रहेगा। बहुत ज़्यादा प्राइस में अंतर नहीं है, दो सौ रुपये का अंतर आता है, तो ऐसे में आप जो चाहें वो चुन सकते हैं। फीचर्स यहाँ पर उतने कमाल के तो नहीं रहते हैं, लेकिन यहाँ पर इसका बैटरी बैकअप बड़ा ही तगड़ा रहता है और कॉलिंग वगैरह में भी जो साउंड आती है वो एकदम कमाल की रहती है। तो दोस्तों एक तरीके से छोटा सा एकदम कॉम्पैक्ट सा स्लिम सा फ़ोन होता है कि बस पॉकेट में रखो और निकल जाओ, और कोई भी चार्जिंग वार्जिंग की चिंता नहीं है। अगर दस परसेंट भी चार्जिंग है तब भी आप एक दो दिन तो मान ही लो कि आपका फ़ोन चल जाएगा। तो इस तरीके के कमाल के फीचर्स इस फ़ोन में आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको ये फ़ोन पसंद आया हो तो इसे लाइक मार दीजिएगा और मुझे कमेंट करके आप ये ज़रूर से बताइएगा कि जब फीचर फ़ोन लॉन्च हुए थे तो सबसे पहला आपका बटन वाला फ़ोन कौन सा था। तो ये बात आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल अभी हमें इजाज़त दीजिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।